हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त निशांत और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Defence Tutor में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको airforce में आए हुए कुछ previous year के क्वेश्चंस को बताएंगे। आज का टॉपिक होगा हमारा binomial theorem. हम binomial theorem से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपके previous year में आए हुए हैं उन सभी को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। आपको ये binomial theorem का पार्ट वन है, बारी बारी से और भी पार्ट हम इसके डालेंगे जो कि आप हमारे वीडियो के प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो से कुछ अगर आप सीखते हैं, वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, पहला क्वेश्चन में हमें कहा जा रहा है कि if the coefficient of x square and x cube in the expansion of three plus a x to the power nine are same, यानी आपके जो कोफिशिएंट है एक्स स्क्वायर के और एक्स क्यू के three plus a x to the power nine के एक्सपेंशन में वो क्या है, वो सेम है, इक्वल है। तो आपको बताना है वैल्यू ऑफ ए, यानी यहाँ जो ए है आपको दिख रहा होगा, इस ए के वैल्यू को आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए आपको इस ए के वैल्यू को किस तरह बताइएगा। तो सबसे पहले हम एक्स स्क्वायर और एक्स क्यू के जो आपके कोफिशिएंट्स हैं उनको हम निकालेंगे, और उनको निकालने के लिए पहले सबसे पहले हम क्या करेंगे, जनरल टर्म्स को लिखेंगे। क्या लिखेंगे हम, जनरल टर्म्स को लिखेंगे। मान लेते हैं कि हमारा general terms T R plus one है, ठीक है। टी आर प्लस वन क्या है, हमारा एक जनरल टर्म्स है। तो हम इस जो आपके एक्सपेंशन है इसको हम कैसे लिखेंगे, टी आर प्लस वन वाला टर्म इस एक्सपेंशन में से कैसे लिखेंगे हम बताइए। नाइन सी और आर प्लस वन में क्या होता है, यहाँ पे घट जाता है, क्या होता है नाइन सी आर, फिर क्या हो जाएगा पहला वाला term three to the power nine minus r, nine minus r, फिर ए एक्स टू the power क्या है आपका नाइन माइनस आर, यहाँ क्या हो जाएगा आर, यहाँ पे क्या होगा सिर्फ आर हो जाएगा। अगर एक को नाइन माइनस आर लिखते हैं पहले वाले को, तो दूसरे वाले क्या लिखेंगे, नीचे वाला सिर्फ आर लिखते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे बताइए। आपको निकालना है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। क्या निकालना है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। अगर यहाँ पे सिर्फ एक्स है, अगर इस आर के जगह पे हम टू डाल देते हैं तो हमें यहाँ पे x to the power r दिया हुआ है, यानी एक्स स्क्वायर निकल जाएगा, और इसके पीछे वाला जितना भी होगा वो क्या होगा हमारा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली are के जगह पे थ्री डाल देंगे तो उसके पीछे वाला क्या हो जाएगा, हमें x to the power r है, अगर x to the power r है और आर के जगह पे हम थ्री डालते हैं तो क्या हो जाएगा, x to the power three हो जाएगा, और पीछे वाला क्या हो जाएगा उसका कोफिशिएंट हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम यहीं पे करेंगे, इसी काम को यहाँ पे करने वाले हैं, तो उसको देखते रहिए, ठीक है। चलिए क्या करने वाले हैं हम, अब हम पुट करेंगे, क्या पुट करेंगे, x square, sorry r put करेंगे, आर के जगह पे टू, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा बताइए, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट क्या हो जाएगा बताइए, पीछे वाला nine C two three to the power nine minus two, यानी क्या हो जाएगा बताइए, नाइन माइनस टू हो जाएगा सेवन, और ए टू the power क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, ठीक है। और एक्स स्क्वायर का तो कोफिशिएंट ही हम लिख रहे हैं। फिर इसी तरह आर के जगह पे अगर हम थ्री पुट करते हैं जब हम आर के जगह पे थ्री पुट करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, आर के जगह पे एक्स टू द पावर थ्री का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा बताइए, नाइन सी थ्री और three to the power nine minus three का हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, ए टू द पावर क्या हो जाएगा बताइए, थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब आपको दिया गया भाई कुछ क्वेश्चंस में कि आपके क्या है, दोनों क्या है, कोफिशिएंट सेम है, कोफिशिएंट्स क्या है, सेम है। तो आपको क्या करना है, दोनों को सिंपली हम इक्वल टू कर देंगे। क्या करेंगे, दोनों को सिंपली इक्वल कर देंगे हम, बस। अब हम क्या करेंगे, nine C two three to the power seven a square equal to nine C three three to the power six a का क्यूब, ठीक है। अब बस क्या करना है आपको, सिंपली इसको सॉल्व कर देना है। यहाँ पे बच जाएगा आपका ए और ये क्या हो जाएगा three to the power six, यहाँ पे कट के क्या हो जाएगा, सिर्फ थ्री बच जाएगा। इसको हम नेक्स्ट पेज में सॉल्व करेंगे, नाइन सी टू इंटू क्या हो जाएगा थ्री, यहाँ पे एक थ्री बच रहा है और क्या बचेगा इधर, इधर बचेगा आपका nine C three, nine C three into क्या बच जाएगा आपका, ये सिर्फ ए बच जाएगा। अब आपको सॉल्व कीजिए, नाइन को क्या लिखेंगे हम, फैक्टोरियल नाइन को नाइन एट सेवन सिक्स, फिर क्या लिखेंगे फाइव का फैक्टोरियल, फिर नीचे क्या लिखेंगे, नाइन में से टू गया तो कितना होता है बताइए, नाइन में से अगर टू जाता है तो कितना होता है सेवन, सेवन का फैक्टोरियल, ठीक है, इंटू टू का फैक्टोरियल। तो हम क्या करेंगे, इतना लिखने का जरूरत ही नहीं था, ठीक है, इतना लिखने का आपको जरूरत ही नहीं था। क्या करेंगे, सिंपली सेवन का फैक्टोरियल, ये सेवन से सेवन कट गया और यहाँ क्या आ जाएगा, एक पहले से थ्री है, सिमिलरली यहाँ पे क्या करेंगे नाइन एट सेवन, यहाँ पे सिक्स का फैक्टोरियल और नाइन में से थ्री गया तो सिक्स फैक्टोरियल इंटू थ्री का फैक्टोरियल इंटू क्या हो गया, ए हो गया, सिक्स से सिक्स कट जाएगा, नाइन से एट, नाइन से एट यहाँ कट गया और ऊपर क्या बच गया three upon two equal to क्या बच गया आपको बताइए, seven upon three into two, ठीक है, इंटू ए बच गया। एक क्या करने वाले अब हम थ्री से थ्री कर देंगे, टू से टू कट गया और ए इक्वल टू क्या हो जाएगा बताइए, थ्री से, एक सेकेंड कुछ गलती हो रहा है लगता है शायद, एक सेकेंड दोस्तों, यहाँ पे आपका हो गया सिक्स फैक्टोरियल, सिक्स से सिक्स कट गया, नाइन और एट कट गया और यहाँ पे क्या गया सेवन, नाइन में से टू गया तो सेवन बच गया और आपका सेवन फैक्टोरियल यहाँ हो गया, सेवन फैक्टोरियल यहाँ पे हो गया और नाइन एट कट गया, यहाँ पे थ्री बच गया सिर्फ थ्री और यह क्या हो गया टू बच गया, थ्री अपॉन टू, फिर क्या आपका सेवन अपॉन, यहाँ बच गया सेवन अपॉन थ्री टू या सिक्स, यही बच गया थ्री टू या सिक्स और एक थ्री से थ्री कट गया। चलिए देखिए यहाँ पे कुछ गलत हो गया है, क्या हो गया, क्या गलती हो गया, हम गलत काट दिए। यहाँ पे हम बचा था थ्री अपॉन टू और इधर क्या बचा है आपका seven upon three into two, एक टू से टू कट गया और ए इक्वल टू क्या हो गया, ये थ्री ऊपर चला जाएगा और क्या आपका वैल्यू हो जाएगा three into three upon seven यानी नाइन अपॉन सेवन आपका ए का वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। क्या हो गया option nine upon seven, option number A is the right answer. तो क्या करना है आपको इस तरीके से बनाना है, क्या करना है आपको सबसे पहले जनरल टर्म्स लेना है और उसके करस्पॉन्डिंग क्या करना है आपको जो भी कोफिशिएंट कहा जा रहा है उस टर्म के कोफिशिएंट को क्या करना है आपको निकालना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट कौन है क्वेश्चन है what is the number of dissimilar term in the expansion of x plus y plus z, in the expansion of x plus y plus z to the power, इसका पावर छूट गया है लगता है, हम देख लेते हैं इसका पावर क्या है। चलिए इसका पावर क्या है टेन है, तो आपको बताना है इन इस जो टर्म आपको दिए हुए हैं इसके एक्सपेंशन में जो जितने कितने डिसिमिलर टर्म्स होंगे। तो देखिए दोस्तों, आपको जब भी डिसिमिलर टर्म्स की बात कहें कि कितने डिसिमिलर टर्म्स होंगे तो आपको सिंपली क्या करना है, इसके नंबर ऑफ टर्म्स को निकाल देना है, ठीक है। इसके नंबर ऑफ टर्म्स को आपको निकाल देना है, ठीक है। तो आपको जब भी आपको बता दें कि x plus y to the power n रहे तो इसके नंबर ऑफ टर्म्स क्या होते हैं, एन प्लस वन इसके नंबर ऑफ टर्म्स हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन वहीं पे x plus y plus z to the power n रहे तो इसके नंबर ऑफ टर्म्स को पूछा जाता है, तो आप क्या करते हैं, n plus r minus one C r minus one, ठीक है, n plus r minus one C r minus one. और यहाँ आर क्या है, इसके वैल्यू है, क्या है, इसका वैल्यू है, कितना अंदर टर्म्स है। यहाँ पे अगर मान लीजिए x plus y plus z plus कुछ भी दिया जाए आगे x y z u v w to the power n रहे, तब क्या कीजिएगा, तभी इस फार्मूला को आप अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका तीन टर्म्स है, क्या है आपका यहाँ पे तीन टर्म्स है, तो आर के जगह पे क्या डालिएगा आप, थ्री डालिएगा। सिंपली आर के जगह पे आप थ्री डाल दीजिएगा, तो क्या हो गया, एन का वैल्यू यहाँ पे टेन है, एन का वैल्यू टेन है और आर का वैल्यू थ्री है, तो ten plus three minus one C R का वैल्यू क्या है, थ्री माइनस वन, तो ये कितना वैल्यू आ जाएगा आपको बताइए, थ्री में से वन गया तो क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, ten plus two twelve C two, ठीक है। कितना आ जाएगा आपका ट्वेल्व सी टू आपका वैल्यू आ जाएगा। ट्वेल्व सी टू वैल्यू का कितना वैल्यू होता है, twelve into eleven upon two हो जाएगा, ठीक है। टू सिक्स या ट्वेल्व, एलेवन सिक्स या sixty six, sixty six is the right answer, ठीक है। तो आपको पता चल गया होगा इसका आंसर क्या है, सिक्सटी सिक्स हो गया। कैसे निकालना है आपको, दो टर्म्स का नंबर, नंबर ऑफ टर्म्स पूछा जाए, अगर दो हो एक्सपेंशन में, दो वैल्यू हो तो आपका कि, किस तरह एक्सपेंशन निकालिएगा, उसका नंबर टर्म्स किस तरह निकालिएगा, सिंपली एन प्लस वन कर देंगे। और जहाँ पे तीन टर्म्स हो या फिर तीन से ज़्यादा हो तो आप क्या कीजिएगा, n plus r minus one C r minus one, इस फार्मूला का आप क्या कीजिएगा, यूज कीजिएगा, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए या फिर याद कर लीजिए इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। If x to the power four occurs, अगर x to the power four occurs करता है in the rth term in the expansion of इतना दिए हुए एक्सपेंशन में x to the power four अगर आर एथ टर्म में आपको अगर आता है, मान लेते हैं अगर x to the power four इस जो टर्म का मान लेते हैं अगर इसको हम एक्सपेंड करते हैं तो इसमें जो एक टर्म आएगा उसका उसका जो x to the power four वाला टर्म होगा उसका आरवा टर्म हमें आता है एक्सपेंशन में, तो उस आर का वैल्यू क्या होगा, यानी उस टर्म्स का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं क्या हमारा टी आर्थ क्या है, एक टर्म है, क्या है, the r term in the expansion of r term, हम क्या निकालेंगे आर एथ टर्म। सबसे पहले हम आर एथ टर्म निकालेंगे, आर एथ टर्म इन एक्सपेंशन, किसके एक्सपेंशन में, x to the power four plus one upon x cube to the power fifteen, ठीक है। इस, इस एक्सपेंशन में इस जो आपका दिया हुआ है इसका हम आरवा टर्म निकालेंगे, यानी इसका टी आरवा टर्म निकालेंगे। टी आर टर्म कैसे निकालेंगे, n C r minus one हो जाएगा, ठीक है। एक्स टू द पावर क्या लिखेंगे हम, फोर, उस पर पावर क्या है n minus r plus one, फिर क्या लिखेंगे वन अपॉन एक्स क्यूब, उस पर पावर आर माइनस वन, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसे हम लिखेंगे एन की जगह पे क्या आपका फिफ्टीन है तो fifteen C r minus one हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा मार्कर चेंज कर लेते हैं। ये क्या हो जाएगा आपको fifteen C r minus one, Fifteen C r minus one x to the power, अब एक्स के जितने भी आपके पावर है उसको हम क्या करने वाले हैं, एक तरह से अच्छे से सजा के लिखेंगे, ठीक है, एक तरफ अच्छे से हम लिखेंगे, ठीक है। तो एन के जगह पे यहाँ पे भी हम क्या कर लेते हैं, एन के जगह पे हम फिफ्टीन डाल देते हैं, ठीक है, fifteen minus r plus one, ठीक है। तो एक्स के जगह पे फिफ्टीन लाएंगे, फिफ्टीन फोर जा कितना होता है, पंद्रह चौके साठ, ठीक है, पंद्रह चौके साठ और सिक्सटी हो जाता है, प्लस यहाँ फोर है तो क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर, ठीक है, माइनस फोर आर, और फिर यहाँ से क्या करने वाले हैं हम, फिर नेक्स्ट वैल्यू को लेंगे minus three r plus three, ठीक है। चलिए आपको क्या करने वाले हैं हम, fifteen C r minus one x to the power sixty, sixty three plus क्या हो जाएगा फोर, कितना हो जाएगा x to the power sixty seven हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा next four plus four r minus three r seven r, क्या हो जाएगा सेवन आर, ठीक है। आपको क्या करना है, इसको किसके बराबर कर देना है, फोर के बराबर कर देना है, यही आपको निकालना है। ये जो आपका टर्म होगा, अगर इसका अगर x to the power four आ जाएगा तो आपका कौन सा टर्म आर का वैल्यू क्या होगा, तो sixty seven minus seven r equal to four कर देंगे, ठीक है। यही आपको फोर के बराबर कर देना है। तो यहाँ से आपका फोर आर इक्वल टू क्या हो गया सिक्सटी थ्री, तो आपको सेवन से काटेगा तो सेवन नाइन या सिक्सटी थ्री, यानी आर का वैल्यू क्या हो गया नाइन हो गया, ठीक है। यानी आपका कौन सा टर्म है, नाइनवा टर्म जो होगा जिसका वैल्यू आपका, जिसका जो कोफिशिएंट होगा एक्स का वो पावर फोर होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। यानी आर का वैल्यू नाइनवा टर्म जो होगा, यानी टी नाइनवा टर्म होगा, उसमें जो कोफिशिएंट होगा वहाँ पे जो एक्स होगा उसके पावर फोर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए आपको एकदम एक अच्छे लेवल के क्वेश्चंस को करवा रहे हैं और आपको एग्जाम में जो भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चंस, उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे करवा रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आपको हटना नहीं है। देखिए जो भी क्वेश्चन है इसके डाटा क्या होते हैं आपके एग्जाम में प्रॉपर आपका क्वेश्चंस तो मिलता नहीं है, तो क्या होता है डाटा इधर उधर हो सकता है, लेकिन क्वेश्चंस का मोटो जो होता है क्वेश्चंस होता है सेम यही होता है, ठीक है। तो चलिए आपको क्या करना है, ध्यानपूर्वक समझते चलना है। तो what is the coefficient of x to the power n, x to the power n in the expansion of x square plus two x to the power n minus one, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस टाइप के जब भी क्वेश्चंस दे, इस टाइप के जब भी क्वेश्चन दे तो आपकी ये जो कॉमन लेने वाले टर्म है उसको कॉमन निकाल लीजिए, ठीक है। तो इसको हम कॉमन एक्स निकाल लेते हैं, एक्स का कॉमन क्या आ जाएगा एक्स माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या करेंगे, बच क्या आ जाएगा आपका x plus two to the power n minus one बच जाएगा, ठीक है। पता चल गया कैसे निकालने वाले हम। सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक्स को कॉमन ले लेंगे, ठीक है। एक्स को कॉमन लिए तो हमारा क्या बच गया, x to the power n minus one हो गया, और क्या बच गया ये x plus two to the power n minus one हमारा टर्म बच गया, ठीक है। चलिए हम क्या करेंगे, इस वाले में से अगर हम इस वाले टर्म में से, इस वाले टर्म में से अगर x to the power one निकाल लें, ठीक है, और x to the power n minus one है और यहाँ पे x to the power one आ जाए तो ये क्या हो जाएगा x to the power n minus one plus one, ये क्या हो जाएगा x to the power n हमारा आ जाएगा, ठीक है, जो कि हमें निकालना है, ठीक है, x to the power n हमें निकालना है। तो इस x to the power n का कोफिशिएंट हमें क्या होगा, ठीक है, यही बताना है। तो हम क्या करेंगे, इसमें से x to the power one का कोफिशिएंट निकाल लेंगे और जो भी x to the power one का कोफिशिएंट होगा वही तो इस पूरे का कोफिशिएंट होगा। कैसे होगा, यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई है और इसका जो कोफिशिएंट आएगा तो वन इंटू इसका कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, हमें टोटल कोफिशिएंट मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, x to the power one हमें निकालना है, ठीक है, किसमें से निकालना है, एक्स प्लस टू का पावर एन माइनस वन, यानी इस टर्म में से इस टर्म में से हमें क्या करना है, x to the power one को निकालना है, ठीक है। तो इसमें से x to the power one को निकालने का क्या तरीका होगा बताइए, इस टर्म में से x to the power n का कोफिशिएंट निकालने का क्या तरीका होगा, एन माइनस वन सी, देखिए इसको हम क्या करते हैं थो-, थोड़ा और अच्छे से लिख देते हैं, किस तरह से लिखेंगे बताइए, टू प्लस एक्स कर देते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, अब क्या करेंगे इस जगह से इस कोफिशिएंट में से इस आपके टर्म में से x to the power one का वैल्यू कोफिशिएंट निकालेंगे, ठीक है, coefficient of x to the power one, ठीक है। कैसे निकलेगा बताइए, कैसे निकलेगा, सबसे पहले तो लिखेंगे n minus one C, n minus one C, और यहाँ पे लिखेंगे हम वन, ठीक है, वन लिखेंगे। अगर देखिए यहाँ पे अगर जीरो लिख देते हैं, ठीक है, अगर यहाँ पे हम जीरो लिख देते हैं और two to the power n minus one minus zero और यहाँ पे x to the power zero हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर हम वन लिखते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, हमें यही तो चाहिए x to the power one का वैल्यू, ठीक है। तो क्या करेंगे यहाँ पे n C one, n minus one C one, और फिर क्या लिखेंगे आप बताइए, two to the power n minus one क्या लिखेंगे, माइनस वन, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे यहाँ पे x to the power one, ये तो आपका कोफिशिएंट निकालना ही है, तो इसे हम क्या करेंगे यहाँ पे इरेज कर देंगे, ठीक है। तो आपका क्या आंसर आ गया, n minus one C one two to the power n minus two is the right answer. N minus one C one, देखिए कौन सा ऑप्शन है, n minus one C one, और देखिए आपको n minus one C one को आप क्या कर सकते हैं और उससे निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं, देखिए n minus one factorial upon one का factorial into n minus one minus one का फैक्टोरियल, ठीक है। तो एन माइनस वन बाहर आ गया, एन माइनस टू का फैक्टोरियल, और नीचे क्या हो गया एन माइनस टू का फैक्टोरियल, ये से कट गया, एन माइनस वन आ गया, ठीक है। तो आप क्या लिख सकते हैं इसके जगह पे, इस n minus one C one के जगह पे क्या लिख सकते हैं बताइए, बताइए बताइए जल्दी बताइए, सोचिए। अभी तुरंत तो बता दिया आपको, n minus one two n minus two, ठीक है। कौन सा ऑप्शन हो गया, n minus one two n minus sorry sorry n minus two, ठीक है। Option A is the right answer. तो इस तरह से क्या करना है आपको, ऐसे क्वेश्चंस को बनाना है, ठीक है। जब भी इस टाइप के क्वेश्चन दे तो आप एक्स कॉमन निकाल लीजिए, और एक्स कॉमन निकालने के बचा हुआ टर्म होता है आप उसका कोफिशिएंट निकालिए, ठीक है। इसका कोफिशिएंट तो आप कुछ निकाल नहीं सकते, तो इसी का सिर्फ कोफिशिएंट निकाल सकते हैं। तो आप इसका कोफिशिएंट निकालिए और देखिए कि कितना से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो जो हमें निकालना है वो आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, फाइंड द ग्रेटेस्ट टर्म। आपको ग्रेटेस्ट टर्म निकालना है किसमें, in the expansion of one plus two x to the power nine, जहाँ पे आपका एक्स इक्वल टू क्या दिया हुआ है, टू बाई थ्री हमें दे रहा है, ठीक है। तो देखिए आपको बता दें क्या बताना है कि जब भी आपको यहाँ पे ऑड टर्म मिल जाए, ठीक है, जब भी आपको ऑड टर्म दिया जाए, जो आपका एन का वैल्यू वो अगर ऑड हो, और उस समय आपको जब भी ग्रेटेस्ट टर्म निकालने के लिए पूछा जाए, जब आपका एन का वैल्यू क्या हो, और जब भी आपका एन का वैल्यू क्या हो, मान लेते हैं सबसे पहले जब भी आपका एन का वैल्यू ऑड हो, ठीक है, जब भी आपका एन का वैल्यू ऑड हो उस समय आपको ग्रेटेस्ट टर्म निकालना, निकालने के लिए पूछा जाए तो आपका n C n by two is the greatest term, ठीक है। जब भी आपका एन का वैल्यू इवन हो तो आपका क्या होगा, कौन सा टर्म ग्रेटेस्ट टर्म होगा, n C n plus one by two and n C n plus three by two, ठीक है। ये दोनों आपका क्या होते हैं, ग्रेटेस्ट टर्म होते हैं। तो इसको आप नोट कर लीजिए। लेकिन हम आपको अगर ये याद नहीं रहता है, आपको मान लेते हैं एग्जाम में इतना याद तो रहता नहीं है, अगर ये याद नहीं रहता है तब आप क्या कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए उसके लिए हम आपको बताएंगे क्या करेंगे। इसमें आप सिंपली पुट कीजिए एन का वैल्यू और आपको वहाँ से आप निकाल लीजिए, ठीक है। तो ये आपको तो पुट करने वाला वैल्यू को हम बताएंगे नहीं यहाँ पे, हम आपको क्या करेंगे तरीका सिखाएंगे कि कैसे आप इसको निकाल लीजिएगा, ठीक है। आपको अगर याद रहे चाहे भी नहीं रहे।
चलिए क्या करने वाले हम, ग्रेटेस्ट टर्म निकालना है x to the power nine का। तो देखिए आपको जब भी ग्रेटेस्ट टर्म निकालने के लिए पूछा जाए तो मिडिल टर्म जो होता है ना, middle term, middle term is the greatest, greatest term, ठीक है। मिडिल टर्म जो होगा आपका वही क्या होगा, एक ग्रेटेस्ट टर्म होगा, ठीक है। तो नाइन, इसका मिडिल टर्म क्या होगा, one plus two x to the power nine, इसका मिडिल टर्म क्या होगा बताइए, इसका मिडिल टर्म आपका होगा nine plus one by two यानी टेन बाई टू यानी फिफ्थ टर्म। यानी अगर हम टी फाइव निकाल लेते हैं, टी फाइव अगर हम निकाल लेते हैं तो हमें क्या निकल जाएगा, ग्रेटेस्ट टर्म आपका निकल जाएगा, ठीक है। हम टी फाइव अगर निकाल लेते हैं तो हमें ग्रेटेस्ट टर्म पता चल जाएगा। तो टी फाइव को कैसे निकालेंगे, टी फोर प्लस वन लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर हम ऐसे भी नहीं लिखे तो टी फाइव को हम किस तरह निकालेंगे बताइए। ऊपर का वैल्यू कितना है नाइन सी, फाइव में से वन क्या फोर होता है, नीचे एक घट के लिखा, लिखा जाता है। फिर क्या लिखेंगे हम, वन पे पावर नाइन माइनस फोर कुछ भी है, वन पे power five into two x to the power four हो गया, क्या हो गया two x to the power आपका फोर हो गया। ओके, हम क्या करने वाले हैं, नाइन एट सेवन सिक्स और नाइन में से फोर गया तो फाइव, तो फाइव वाला नीचे तो कट ही जाएगा और नीचे क्या हो जाएगा four three two one into क्या करेंगे two to the power four कर देंगे और साथ ही साथ एक्स का वैल्यू क्या है आपका two by three, two by three to the power four कर देंगे, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा, इस पूरे टर्म को जब आप सॉल्व कीजिएगा तो आपका कितना वैल्यू आ जाएगा बताइए, आपका वैल्यू आएगा one four double three six upon twenty seven. कौन सा ऑप्शन है, one four double three six upon twenty seven, यानी B is the right answer. तो आपको सिंपली यहाँ पे क्या बताना था, हमें, हमें बताना था आप किस तरह से बनाइएगा अगर आपको फार्मूला याद नहीं रहे। अगर आप, आपको फार्मूला याद रहेगा तब तो कोई बात ही नहीं, आप कैसे बनाइएगा हम आपको बता दिए। और टर्म इवेंट टर्म अगर दिया हो यहाँ पे तो कैसे आप मिडिल टर्म निकालिएगा। अगर आपको फार्मूला याद है तो सिंपली पुट कर दीजिए वहाँ पे, आप फार्मूला निकाल लीजिए। अगर आपको फार्मूला नहीं याद है तो क्या कीजिए, आप मिडिल टर्म निकालिए और मिडिल टर्म क्या होगा, क्या होगा वही आपका ग्रेटेस्ट टर्म होगा। और ग्रेटेस्ट टर्म जैसे ही मिडिल टर्म आपको पता चल गया, फाइव यहाँ मिडिल टर्म है तो टी फाइव निकाल लीजिए, आपको ग्रेटेस्ट टर्म भी पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं तक रखते हैं और प्लीज़ वीडियो से कुछ अगर सीखे होंगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को जो सब्सक्राइब कीजिएगा। आपकी सपोर्ट की जरूरत है तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए हमें, ताकि हम आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो ला सकें। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।